बच्चों पढ़ रहे हैं कक्षा 11 की गणित का अध्याय नंबर 9 अनुक्रम व श्रेणी। बच्चों जिसके भाग नंबर 21 तक के वीडियोस हमने ढंग से पढ़ लिए। बच्चों हम शुरू करेंगे तुम्हारी प्रश्नमाला 9.3 के प्रश्न नंबर 19 से। बच्चों 18 तक के प्रश्न आपने बिल्कुल ढंग से ट्राई किए, फिर आपने वीडियो देखा, आपका मोटिवेशन बढ़ा, आपने कोई छोटी मोटी एरर्स की होगी तो वीडियो देखकर आपने वो दूर कर ली होगी बच्चों, आशा करता हूँ। और इसी आशा के साथ मैं ये वाला क्वेश्चन आगे तुम्हें समझाने जा रहा हूँ कि आपने पहले ट्राई कर लिया, और यदि आपने पहले ट्राई नहीं किया तो आपको ये वीडियो देखने का कोई अधिकार ही नहीं है, क्योंकि मैं हमेशा तुम्हें समझाता हूँ बच्चों, मैथमेटिक्स में ट्राई करोगे तभी तुम्हारी मैथमेटिक्स इंप्रूव होगी, तुम सोचना सीखोगे। वरना पर्टिकुलर क्वेश्चन तो तुम दो बार वीडियो देख लो, उसी क्वेश्चन का तीन बार देख लो, चार बार देख लो, आ ही जाएगा। हमें वो क्वेश्चन नहीं करना, हमें उस तरह के प्रश्न करने हैं। ये बात यदि आपके दिमाग में ढंग से बैठ गई तो दुनिया की कोई ताकत आपको आगे बढ़ने से नहीं रोक सकती मैथमेटिक्स में। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। अनुक्रम दो चार आठ सोलह बत्तीस, दूसरा एक सौ अट्ठाईस बत्तीस आठ दो और एक बटा दो के संगत पदों के गुणनफल से। बच्चों संगत से तात्पर्य कि उसका पहला इसका भी पहला, उसका दूसरा इसका भी दूसरा, उसका तीसरा इसका भी तीसरा, गुणनफल से बने इनसे जो अनुक्रम बनेगा उसका योगफल हमें याद करना है। ठीक है, अच्छा इनके संगत पदों को गुणा करने से जो अनुक्रम बनेगा बच्चों उसमें पदों की संख्या पांच होगी, क्योंकि यहाँ भी पांच पद है और यहाँ भी पांच पद है। ठीक है, तो पहले मल्टीप्लाई करते हैं। अब देखो क्या चाह रहा है कि इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, इन दोनों को मल्टीप्लाई करो और इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, इससे एक अनुक्रम प्राप्त होगा। तो आज मल्टीप्लाई करते हैं बच्चों। बच्चों 128 को 2 से गुणा करोगे तो 256 तुम्हें प्राप्त होगा, बोलो हाँ या ना। ठीक है, आगे देखो आ, चार को 32 से गुणा करोगे तो बच्चों ध्यान से देखो, चार को 32 से करें, पहले तीन को 32 से कर लो, तीन को 32 से कर लो, कर लोगे ना भाई। चार को तुम 32 से करोगे तो पहले चार को 30 से गुणा कर लो, चार तीन बारह, एक सौ बीस। ठीक है, अब बचा दो, दो को चार से गुणा करो आठ, तो बच्चों कितना बचा एक सौ अट्ठाईस। आगे बढ़ो बच्चों, सोलह को बत्तीस से गुणा कर लो, सॉरी आठ को, आठ को बत्तीस से गुणा कर लो, यही है ना इसके बाद। अरे भाई देखो, दो को एक सौ अट्ठाईस से गुणा किया, चार को बत्तीस से गुणा किया, आठ को आठ से गुणा करेंगे, आठ को आठ से, अंटी अंटी चौसठ, आठ की बारी, अब सोलह की बारी। बच्चों सोलह किससे गुणा हो रहा है, ध्यान से देखो, सोलह गुणा हो रहा है दो से, बत्तीस, और ये बत्तीस एक बटा दो से गुणा हो रहा है बच्चों सोलह। तो घटती हुई सीरीज है देखो, दो सौ छप्पन का आधा, एक सौ अट्ठाईस का आधा, चौंसठ का आधा, बत्तीस का आधा, सोलह। यानी कि यहाँ पे हम देख पा रहे हैं सर ए का मान तो दो सौ छप्पन प्राप्त होता है, क्योंकि हमें योगफल निकालना है, सबके बीच प्लस का साइन लगा देना बच्चों। एन का मान पांच है, आर का मान सेकंड बटा पहला, दूसरा बटा पहला, एक सौ अट्ठाईस बटा दो सौ छप्पन, और तुम देख भी पा रहे हो सब बातें आधी हो रही है, तो आर का मान एक बटा दो। अब हमें क्या करना है बच्चों, शुरू के पांच पदों का योगफल निकालना है। अब तुम्हारा मन करे तो तुम इन पांचों को एक साथ जोड़ भी सकते हो, कोई बहुत बड़ी बात ही नहीं है। तुम्हारा मन करे नहीं साहब हम तो फॉर्मूला ला के जोड़ेंगे, तो फॉर्मूला ला के जोड़ दो। ठीक है, एस फाइव पांच पदों का योगफल निकालना है, आर का मान एक बटा दो, एक से कम है, तो ए ठीक है, ब्रैकेट वन माइनस आर की पावर एन बटा वन माइनस आर. कैलकुलेट कर लेना, ये तुम बच्चों पांच ही तो पद है, वो भी सामने दिख रहे हैं, इससे कम टाइम में इनको तुम जनरली जोड़ोगे तो आंसर आ जाएगा। अब जो जो बातें मैंने लिखी, जो जो न्यूमेरिकल स्टेप्स मैंने की, उससे पहले कुछ बोला, वो बातें तुम्हें एग्जामिनर को समझाने के लिए अपनी भाषा में बच्चों वहाँ पे लिखनी है ना। सब कुछ यहाँ पे लिखा हुआ है। प्रथम अनुक्रम, द्वितीय अनुक्रम, बच्चों अठारह नहीं एक सौ अट्ठाईस है ना बच्चों। जो टाइप्ड सॉल्यूशन में टाइपिंग मिस्टेक हो उसको इग्नोर मारना। यहाँ से तुम्हें भावनाएं लेनी होती है केवल कि इस तरह से हमें लैंग्वेज लिखनी है, ये लैंग्वेज नहीं लिखनी, इस तरह से लिखनी है। गुणनफल, ठीक है, प्रथम पद सार्वंतर एन का मान, सॉरी यहाँ पे सार्व अनुपात बच्चों, सार्व अनुपात आएगा है ना। अब इन छोटी मोटी बातों को तुम खुद सही कर लेना, आगे बढ़ो। फॉर्मूला हमने लगाई दिया, यहाँ तक मैंने समझाई दिया। ये एक माइनस एक बटा दो, दो ऊपर जाके दो छप्पन को दो से गुणा किया, नीचे दो की पावर पाँच कितना होता है बत्तीस, ऊपर आके इकतीस बटा बत्तीस, दो सौ छप्पन को दो से गुणा किया, ये बच्चों सोलह टाइम कैंसिल हो गया, ठीक है। आ, फिर भाग दिया तो सोलह गुणा इकतीस मल्टीप्लाई करो, आंसर आ गया चार सौ छियानवे। कैलकुलेशन तुम तुम्हारे हिसाब से कर लेना। बात समझ में आ गई? बढ़े थोड़ा आगे। दिखाइए कि अनुक्रम A A R A R square एक अनुक्रम दे दिया, डॉट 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 कहां तक है, ए डॉट आर की पावर एन माइनस वन। एक दूसरा अनुक्रम दे दिया बच्चों, जीपी है ना, गुणोत्तर श्रेणी है ना, कि संगत पदों के गुणनफल से बना अनुक्रम गुणोत्तर श्रेणी होती है तथा सार्व अनुपात ज्ञात कीजिए। तो बच्चों पिछला प्रश्न हमने ऐसे तो किया था, यही तो था। कोई भी हमने जी, दो जी जीपी ले ली, वहां पे जीपी दी हुई थी बच्चों, इन दोनों को गुणा करने पर प्राप्त अनुक्रम एक गुणोत्तर श्रेणी होता है, बिल्कुल होता है, देख लो तुम्हारे सामने पेश है भाई। कोई भी क्वेश्चन तुम ऐसे न्यूमेरिकल एग्जाम्पल लेके भी तो कर सकते हो, हमने अलग अलग श्रेणी ले ली, ठीक है। देखो इसका इसका सार अनुपात आ रहा है दो, इसका सार अनुपात आ रहा है बच्चों एक सौ अट्ठाईस बटा चार, है ना, बत्तीस में आठ का भाग दो चार, इस तरह से आ रहा है ना, यानी कि एक बटा चार आ गया। तो बच्चों यहां पे देखो आर का मान दो आ रहा है और यहां पे आर का मान बच्चों दूसरी में आर का मान एक बटा चार आ रहा है। अब जो प्राप्त हमारे पास श्रेणी बनी वो तो गुणोत्तर श्रेणी बन गई, ये तो सिद्ध हो गया। उसका सार्वंतर बच्चों, उसका सार्वंतर आएगा इसके सार्व अंतर और इसके सार्व अंतर का गुणनफल, यानी कि एक बटा दो, यही तो प्राप्त हुआ है ना। तो यहां पर तुम एक काम करो, तुम्हें एक और एग्जांपल लेके समझाता हूं। कोई दो अलग अलग अपन श्रेणी लेते हैं, गुणोत्तर श्रेणी है ना, ध्यान से देखो। पहली मैंने ले ली बच्चों, पहली अपन ने ले ली दो, ध्यान से देखना, चार आठ सोलह, ठीक है। दूसरी बच्चों पर लेते हैं, सभी देखना आप ध्यान से बच्चों। दूसरी लेते हैं अपन तीन नौ सत्ताईस, इस तरह से, ठीक है। अब अब ध्यान से देखो, इधर आओ, पहले अपन इसको सोल्व करते हैं। यहाँ पे आर का मान बच्चों कितना है, दो है, यहाँ पे बालकों आर का मान कितना दिया हुआ है हमारे को, <coughs> सॉरी निकालेंगे तीन। इन दोनों के संगत गुणनफल से प्राप्त, इन दोनों के संगत पदों को गुणा करो बच्चों ना, दो तिया छह, नौ चौक छत्तीस, आठ को सत्ताईस से गुणा कर दो फटाफट से, है ना, आठ टू सात छप्पन, पाँच आठ दूनी सोलह, ये दो सौ सोलह, इस तरह से चलती जाएगी बच्चों। गुणोत्तर श्रेणी बनी। तो देखो पहली बात तो हमने प्रूव कर दी कि संगत पदों से, संगत पदों के गुणनफल से बना अनुक्रम गुणोत्तर श्रेणी होती है, इति सिद्धम। आगे बोल रहा है उसका सार अनुपात ज्ञात करो बच्चों। इस श्रेणी का सार अनुपात कितना आ गया, यहाँ पर आर का मान कितना आ गया, छह आ गया, बोलो हाँ या ना। अब मैंने क्या समझाया था अभी थोड़ी देर पहले पिछले वाले एग्जाम्पल में भी कि इसके सार्वंतर और इसके सार्वंतर का गुणनफल ही इसका सार्वंतर होगा, है ना। इसका सार्वंतर बच्चों कितना है, देखो दो, इसका सार्वंतर हमारे पास आ गया दो, इसका सार्वंतर बच्चों कितना आ गया हमारे पास, देखो ढंग से तीन, और वो कितना प्राप्त हो गया बच्चों हमारे पास छह। तो आज के बाद डायरेक्ट तुम ध्यान भी रखना, यदि दो अलग अलग गुणोत्तर श्रेणी है उनके संगत पदों को गुणा करते हैं तो प्राप्त अनुक्रम या प्राप्त श्रेणी गुणोत्तर श्रेणी होगी और उसका सार्वंतर उन दोनों के सार्वंतर का गुणनफल होगा, ठीक है। अब ये मैंने न्यूमेरिकल एग्जांपल लेके तुम्हें समझा दिया। अब बच्चों यहाँ पे देखो ना, तुम इसको ए और इनकी फॉर्म में भी रख सकते हो, है ना। तो इसका सार्वंतर देखो बालकों कितना है, इसका सार्वंतर है स्मॉल are, इसका सार्वंतर है कैपिटल आर। तो इसका सार्वंत सार अनुपात, सॉरी अनुपात कर लेना जहां जहां मैंने अंतर बोला, इसका सार अंतर सार्व अनुपात होगा बच्चों small R into capital R, छोटा आर गुणा बड़ा आर. आ जाओ, ये तुम्हारे पास पेश है, रेशो आ गया तुम्हारे पास, उसी तरह से है ना, ठीक है। तो कर लेना आराम से, न्यूमेरिकल एग्जांपल ज्यादा सही है, यहाँ पे तुम इसको आराम से लिखना। माना कि प्रथम श्रेणी, माना कि दूसरी श्रेणी, प्राप्त अनुक्रम गुणोत्तर श्रेणी, ये हम देख पा रहे हैं, इति सिद्धम। सार्व अनुपात प्रथम गुणोत्तर श्रेणी का सार्व अनुपात, द्वितीय श्रेणी का सार्व अनुपात, दोनों का गुणनफल बराबर प्राप्त अभिष्ट श्रेणी का सार्व अनुपात। एग्री? आगे बढ़ते हैं। ऐसे चार पद ज्ञात कीजिए जो गुणोत्तर श्रेणी में हो। चार पद ज्ञात करने जो गुणोत्तर श्रेणी में, ठीक है। तो चार पद है तो देखो पहला माना A, A R, A R square और ए आर क्यूब, ठीक है। आगे बढ़ो, और क्या कहना चाह रहा है ये? ये कहना चाह रहा है जिसका तीसरा पद से नौ अधिक हो। थोड़ी लैंग्वेज में एरर है बच्चों, सही कर लेना इसको। इसमें क्या लिखा हुआ है, जिसका तीसरा पद पहले पद से, ठीक है, इसके बाद से आ जाएगा नौ अधिक हो तथा दूसरा पद चौथे पद से, बच्चों बुक तुम्हारे पास है उसमें से देख लेना ना। अब इसकी भावनाओं को समझो, इसने शाब्दिक भाषा में बोला हमारे को, शब्दों में बोला, हम इसको गणितीय भाषा में कन्वर्ट करते हैं ना। गुणोत्तर श्रेणी में, ठीक है, जिसका तीसरा पद पहले पद से, सर इसने बोला तीसरा पद पहले पद से नौ अधिक है, आगे बढ़ो, दूसरा पद चौथे पद से 18 अधिक है। बात समझ में आई क्या? इससे अपन ए और आर का मान निकाल लेंगे। इसने चार पद पूछा है ना, तो चार पद के लिए ए और आर का मान चाहिए, फिर तो हम फटाफट से निकालते जाएंगे मल्टीप्लाई करते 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 करते, है ना। आ जाओ मेरे साथ साथ। टी थ्री बोले तो बच्चों ए आर स्क्वायर, ठीक है। टी वन बोलो, टी वन कितना होगा? पहला पद तो ए ही होगा ना, प्लस नो एग्री, कोई समस्या वाली बात नहीं बच्चों यहाँ पे। अच्छा इधर आओ बच्चों, टी टू बच्चों, टी टू की बात करें तो टी टू हमारे पास आ जाएगा ए आर, ये आ जाएगा बच्चों ए आर क्यूब और प्लस का अट्ठारह। अब यहाँ पे केवल ए को उस साइड उस साइड ले लो बच्चों ना, ए को उस साइड ले ले तो अंदर बचेगा आर स्क्वायर माइनस एक बराबर नौ, ठीक है। यहाँ पे आ जाओ, यहाँ पे हमने देखा अगर ए आर क्यूब उधर चला जाए, है ना, ए आर क्यूब पूरा तो उधर चला जाए तो ए आर कॉमन ले लें या ए ले लें फिलहाल, चलो ए ले ले, तो ए ले लो बच्चों पहला कॉमन है ना, तो बचेगा हमारे पास आर माइनस आर क्यूब बराबर अट्ठारह। अब कैलकुलेशन तुम्हारे को करनी है बच्चों, कैलकुलेशन करते समय विशेष ध्यान क्या रखा जाए कि सर डिवाइड कर लो, है ना, डिवाइड करना ज़्यादा सही रहेगा। अगर हम डिवाइड करते हैं इक्वेशन टू अपॉन इक्वेशन वन तो ए से ए तो कैंसिल हो गया, यहाँ से आर कॉमन ले लो, आर कॉमन लिया तो बच्चों क्या बचा, वन माइनस आर स्क्वायर बराबर अठारह, ठीक है। नीचे इधर बचेगा आर स्क्वायर माइनस वन और ये नौ बराबर में चल ही रहा है। अब ये जनता भी कैंसिल हो जाएगी, लेकिन नेगेटिव साइन कॉमन लेना पड़ेगा। तो बच्चों इसको मैं नेगेटिव कर दूं, ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव, ये दोनों कैंसिल। तो बच्चों आर का मान कितना हो गया, माइनस का टू प्राप्त होता है। आर का मान माइनस का टू प्राप्त हो गया तो किसी भी समीकरण में रख दो, आ जाओ इसमें रख दो बच्चों। आर का मान माइनस का टू मैं रखने जा रहा हूं यहाँ पे, ना, यहाँ पे तो ए आर का मान माइनस टू, बोलो माइनस टू का स्क्वायर करो बच्चों, फोर माइनस एक बराबर नौ। बच्चों ए का मान प्राप्त होता है नौ बटा तीन, यानी कि तीन प्राप्त हो जाता है। तो प्रथम पद ए आ गया, आर का मान आ गया। श्रेणी निकालना कौन सी बड़ी बात है बालकों, निकालोगे ना अब तो, आ जाओ। तो देखो ए चार पर निकालना है, ए का मान तीन, ए को आर से गुणा करो, तीन दूनी छः, ठीक है। वापिस आर से मल्टीप्लाई करो, माइनस दो को माइनस छः से करोगे प्लस का बारह, बारह को माइनस दो से करो माइनस का चौबीस। ये श्रेणी हमारी बन गई, अभिष्ट सीरीज हमारे को प्राप्त होती है, तीन माइनस छः बारह माइनस का चौबीस। क्लियर है क्या? अब इसको तुम अपनी भाषा में आराम से लिख लोगे बच्चों। देखो इसने ऐसे ही किया हुआ है। अपन फाइनल पे आते हैं, आंसर मैच करते हैं। ए का मान तीन, आर का मान माइनस का दो, तीन माइनस छः बारह माइनस का चौबीस। टाइपिंग एरर को इग्नोर मारना, केवल लैंग्वेज की भावनाएं आपको देखनी होती है, जैसा मैंने तुम्हें हमेशा से समझाया है बच्चों। बात समझ में आ गई? ठीक है।
तो चलते हैं बच्चों, अपनी भाषा में सॉल्यूशन लिखना वो ज़्यादा बेहतर होता है, उससे आपको कॉन्फिडेंस मिलेगा। अगले पार्ट में मिलेंगे अगले प्रश्नों के साथ। जब तक आप इनको तो ट्राई करोगे करोगे, गृह कार्य की कॉपी जो मैंने तुम्हारे को बनवाई है ताकि तुम्हारे एग्जाम से पहले उसको सॉल्यूशन रीड करने के तुम्हारे काम आ जाए, क्योंकि खुद के हाथों से लिखे हुए सॉल्यूशन देखने का मजा ही कुछ अलग होता है बच्चों ना। तो अलविदा बच्चों, मिलते हैं अगले पार्ट में अगले प्रश्नों के साथ।